ओम शांति। बाप दादा बोले, मीठे बच्चे, अगर बाप से मिलन मनाना है, पावन बनना है, तो सच्चे सच्चे रूहानी आशिक बनो। एक बाप के सिवाय किसी को भी याद नहीं करो। प्रश्न, ब्राह्मण जो देवता बनते हैं, उन ब्राह्मणों का पद देवताओं से भी ऊंचा है, ये कैसे? उत्तर, ब्राह्मण इस समय सच्चे सच्चे रूहानी सोशल वर्कर है। मनुष्यों के रूह को पवित्रता योग का इंजेक्शन लगाते हैं। भारत की डूबी हुई बेड़ी को श्रीमत पर पार लगाते हैं। नरकवासी भारत को स्वर्गवासी बनाते हैं। ऐसी सेवा देवताएं नहीं करेंगे, वह तो इस समय के सेवा की प्रारब्ध भोगते हैं। इसलिए ब्राह्मण देवताओं से भी ऊंच है। अब गीत है, हमारे तीर्थ न्यारे हैं। ओम शांति। बच्चों ने गीत सुना, हम जो जीवात्माएं हैं, आत्मा और शरीर, आत्मा को आत्मा और शरीर को जीव कहा जाता है। आत्माएं आती है परम धाम से, यहाँ आकर शरीर धारण करती है। यह कर्म क्षेत्र है जहाँ हम आकर पाठ बजाते हैं। बाप कहते हैं, मुझे भी पाठ बजाना है, मैं तो पतितों को पावन बनाने के लिए आया हूँ। इस समय इस पतित दुनिया में एक भी पावन नहीं है। पावन दुनिया में फिर एक भी पतित नहीं रहेगा। सत्युग त्रेता पावन, द्वापर कलयुग पतित। पतित पावन बाप ही आकर सबको शिक्षा देते हैं कि हे आत्माएं, तुमने इस शरीर के साथ चौरासी जन्मों का पाठ पूरा किया।
आधा समय सुख, आधा समय दुख पाया। दुख भी धीरे धीरे शुरू होता है। अभी बहुत दुख है, अर्जुन बहुत आपदाएं आने वाली है। इस समय सब भ्रष्टाचारी है, कोई का भी योग बाप के साथ नहीं है। आत्मा अपने को भूल गई है। अभी बाप बैठ समझाते हैं, जैसे आशिक माशिक होते हैं ना, जैसे देखो बच्चे और बच्चा एक दो को बिल्कुल जानते भी नहीं है। दोनों की सगाई होने से फिर आशिक माशिक बन जाते हैं। वह सगाई होती है विकार के लिए। विकारी पतित आशिक माशुक कहेंगे। दूसरे आशिक माशिक होते हैं जो सिर्फ चेहरे पर आशिक होते हैं, जैसे लैला मजनू आदि एक दो की शक्ल देखते रहते हैं, वह विकार में नहीं जाते। काम करते करते माशूक सामने खड़ा हो जाएगा, जैसे मीरा के सामने कृष्ण खड़ा हो जाता था। अभी ये है परमपिता परमात्मा माशूक, जिसके हम सब आत्माएं आशिक बनी हैं, उनको याद करते हैं। आशिक बहुत है, माशुक एक है। सभी मनुष्य मात्र उस एक के आशिक है। भक्ति करते हैं भगवान से मिलने के लिए। भगत होते हैं आशिक, भगवान हुआ माशुक। अब मिलन कैसे हो? तो सबका जो माशुक परमात्मा है वह आते हैं, अब आए हैं और कहते हैं, अगर तुम बच्चों को मेरे से मिलना है तो निरंतर मुझे एक को याद करो, मेरे साथ योग लगाकर मेरे ही आशिक बनो। इस रावण राज में दुख ही दुख है, अभी इनका विनाश होना है। मैं आया हूँ तुमको पावन बनाने, तुम्हारा यह अंतिम जन्म है, इसलिए याद करो तुम्हारे कर्म विनाश होंगे, धर्मराज के दंडों से भी फिर छूट जाएंगे। वह निराकार बाप कहते हैं, मेरे लाडले बच्चे, अभी क्यामत का समय है, सिर पर पापों का बोझ है, अभी पुण्य आत्मा बनना है। योग से ही विक्रम विनाश होंगे।
और पुण्यात्मा बन जाएंगे। बाप कहते हैं तिरसठ जन्म तुम रावण राज्य में पापात्मा थे, अभी तुमको पापात्मा से पुण्यात्मा बनाते हैं। देवताएं पुण्यात्मा है, पापात्माएं ही पुण्यात्मा का पूजन करती है। अभी ये है अंतिम जन्म, मरना तो सबको है, तो क्यों न वर्षा ले लेवे, क्यों न पुण्यात्मा बने। सबसे बड़ा पाप है विकार में जाना। विकारी को पतित, निर्विकारी को पावन कहा जाता है। संन्यासी भी पतित थे, तब तो पावन होने के लिए घर बार छोड़ते हैं, फिर वह पावन बनते हैं, तो सब उनको माथा झुकाते हैं। पहले जब पतित थे तो कोई झुकते नहीं थे, या तो माथा आदि टेकने की बात नहीं। बाप बच्चों को श्रीमत देते हैं, अपने को आत्मा समझो। हम यहाँ आए हैं पाठ बजाने, फिर बाप के पास जाता हूँ। अभी जिस्मानी तीर्थ यात्राएं सब बंद होनी है, तुमको वापस घर शांति धाम जाना है। जब यात्रा पर जाते हैं तो यात्रा के समय पवित्र रहते हैं, फिर घर में आकर पतित बनते हैं। वह हुई अल्पकाल के लिए जिस्मानी यात्रा। सतयुग में राधे कृष्ण की सगाई कोई पतित होने के लिए थोड़ी हुई है, वहां तो पावन है। योग बल से बच्चे पैदा होते हैं। जैसे योग बल से तुम विश्व के मालिक बनते हो, वहां बच्चे कभी शैतानी नहीं करते, क्योंकि वहां माया होती नहीं। बच्चे अच्छे कर्म ही करेंगे, वह कर्म अकर्म हो जाएंगे। यहाँ रावण राज में तुम्हारा कर्म विकर्म बन जाता है। यह खेल बना हुआ है। तुम सब कुमार कुमारियां आपस में भाई बहन हो, शिव बाबा के पोतरे हो गए। वर्षा दादी से मिलता है स्वर्ग की बादशाही का। अब बाप आकर मेल फीमेल दोनों का योग अपने साथ लगवाते हैं। कहते हैं गृहस्थ व्यवहार में रहकर पवित्र बनो, यह बहादुरी दिखाओ। इकट्ठे रहते काम अग्नि न लगे, ऐसे रहकर दिखाया तो बहुत ऊंच पद पाएंगे।
भीष्म पितामह जैसा ब्रह्मचारी बनना है। मेहनत है, लोग समझते हैं यह बहुत मुश्किल है, परंतु यह युक्ति तो बाप ही सिखलाते हैं। अब शिव भगवान वाच्य, कृष्ण कोई भगवान नहीं है, वो तो दैवी गुण वाला मनुष्य है। ब्रह्मा पद देवताओं से भी ऊंचा है, क्योंकि इस समय तुम रूहानी सोशल वर्कर हो। मनुष्य के रूह को पवित्रता योग का इंजेक्शन लगाते हो। तुम ही इस भारत को स्वर्ग बनाते हो, इसलिए बनाने वालों की महिमा जास्ती है। बल तुम ही देवता बनते हो, परंतु इस समय तुम ब्राह्मण बन सेवा करते हो, देवता रूप में सेवा नहीं करेंगे। वहां तो तुम राज करेंगे। तुम्हारी सेवा है नरकवासी भारत को स्वर्गवासी बनाना, इसलिए वंदे मातरम कहते हैं। शिव शक्ति सेना मम्मा की शेर पर सवारी दिखाते हैं, परंतु ऐसे है नहीं। तुम शेरनियां हो, क्योंकि तुम पांच विकारों पर जीत पाते हो, भारत को स्वर्ग बनाते हो। यह ऊंच सेवा हुई ना। इसलिए शक्तियों के मंदिर बहुत है, मुख्य है एक शक्ति देने वाला है शिव बाबा, महिमा सारी उनकी है। फिर जो जो मददगार है उनका भी नाम मेल्स पांडवों को भी महारथी कहा जाता है। मेल फीमेल दोनों चाहिए, प्रवृत्ति मार्ग है ना। कभी भी कोई विकारी गुरु नहीं करना चाहिए। गृहस्थी को गुरु करना तो कोई फायदा ही नहीं। गृहस्थी अथवा पतित मिला पतित को वह कभी भी पावन बना न सके। सन्यासियों को फॉलोअर्स अपने को कहलाते हैं, परंतु खुद संन्यासी नहीं बने, तो यह भी झूठ हुआ। आजकल तो ठगी बहुत है, गृहस्थी गुरु बनकर बैठ जाते हैं, पवित्रता की बात उठाते नहीं। यहाँ तो बाप कहते हैं पवित्र बनो तो बच्चा कहलाओ, पावन बनने बगैर तो राजा ही नहीं मिलेंगी। तो बाप से योग जरूर लगाना है। फिर जो जिसको मानने वाले हैं, समझो कोई गुरु नानक को मानने वाला होगा तो उस घराने में जाएगा, स्वर्ग में वो आएँगे जो इस समय शिक्षा लेकर पवित्र बनते हैं। गुरु नानक को कोई देवता नहीं कहेंगे, देवता होते हैं सतयुग में। वहाँ सुख बहुत है। अन्य धर्म वालों को स्वर्ग के सुख का मालूम नहीं। स्वर्ग में होते ही है भारतवासी, बाकी तो याद में आते हैं। जो जो देवता बनने होंगे वही बनेंगे। इस समय पूजते हैं देवताओं को, लक्ष्मी नारायण को, और अपना धर्म हिंदू कह देते हैं। क्योंकि पतित बन गए हैं तो अपने पवित्र धर्म को भूल हिंदू कहलाते हैं। अरे तुम देवी देवता धर्म के हो, फिर अपने को हिंदू क्यों कहलाते हो? हिंदू कोई धर्म नहीं है, परंतु गिर पड़े हैं। देवताएं तो बहुत थोड़े होते हैं, जो आकर यह शिक्षा लेते हैं, वही मनुष्य से देवता बनते हैं। थोड़ी शिक्षा लेंगे तो साधारण प्रजा में आएंगे, बाप का बनने से विजय माला में आएंगे। अब तो रूहानी आशिक माशिक बनना है। सतयुग में जिस्मानी बनेंगे, कलयुग में भी जिस्मानी। अब संगम युग पर रूहानी आशिक बनना है। एक माशुक का बाप कहते हैं मुझे याद करो। विकार में जाने से सौ गुना दंड पड़ जाएगा। गिर जाते हैं तो लिखना चाहिए बाबा हमने काला मुंह कर दिया। बाप कहते हैं बच्चे अब तुमको गोरा बनना है। कृष्ण को श्याम सुंदर कहते हैं। उनकी आत्मा इस समय काली हो गई है। फिर ज्ञान चिता पर बैठ गौरे बन जाते हैं। इक्कीस जन्म के लिए सुंदर बन जाएंगे, फिर श्याम बनेगी। यह श्याम और सुंदर का खेल बना हुआ है। श्याम से सुंदर बनने में एक सेकंड, सुंदर से श्याम बनने में आधा कल्प लग जाता है। आधा कल्प श्याम तो आधा कल्प सुंदर। एक मुसाफिर है।
शिव बाबा बाकी सब सजनियां हो गई काली। हुसैन बनाने के लिए तुमको योग सिखलाते हैं। सतयुग में फर्स्ट क्लास नेचुरल ब्यूटी रहती है, क्योंकि पांच तत्व सतो प्रधान होने से शरीर भी सुंदर बनते हैं। यहाँ तो आर्टिफिशियल ब्यूटी है। पवित्रता तो बहुत अच्छी है, बाबा के पास बहुत आते हैं, पवित्रता की प्रतिज्ञा करते हैं, परंतु कोई फेल हो जाते हैं, कोई पास हो जाते हैं। ये है ईश्वरीय मशीन। डूबे हुए भारत को सैल्वेज करना। भारत का बीड़ा रावण ने डुबोया, राम आकर पार करते हैं। तुम्हारी बुद्धि में है कि हम स्वर्ग में जाकर हीरे जवाहरों के महल बनाएंगे। यह शरीर छोड़ प्रिंस प्रिंसेस बनेंगे। जो बच्चे होंगे उन्हों की ही ऐसी ख्यालात चलेंगी। ये है ईश्वरी दरबार अथवा ईश्वरी फैमिली। गाते हैं तुम माता पिता हम बालक तेरे, तो फैमिली हो गई ना। ईश्वर है दादा, ब्रह्मा है बाबा, तुम हो भाई बहन। स्वर्ग का वर्षा तुम दादे से लेते हो, फिर तुम गंवाते हो, फिर बाबा देने आते हैं। तुम प्रैक्टिकल में बाप के बने हो वर्षा लेने के लिए। ब्रह्मा के बच्चे शिव के पोतरे हो प्रैक्टिकल में, तो इनको ईश्वरीय दरबार भी कहते हैं, ईश्वरी कुटुंब भी कह सकते हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। अब धारणा के लिए मुख्य सार। ज्ञान चिता पर बैठ संपूर्ण पावन अर्थात गौरा बनना है। पवित्रता ही नंबर वन ब्यूटी है।
इस ब्यूटी को धारण कर बाप का बच्चा कहलाने का हकदार बनना है। दूसरी पॉइंट है, इस क्यामत के समय में सिर पर जो पापों का बोझा है उसे एक बाप की याद से उतारना है। पुण्य आत्मा बनने के लिए श्रेष्ठ कर्म करना है। अभी वरदान है कंबाइंड स्वरूप की स्मृति द्वारा कंबाइंड सेवा करने वाले सफलता मूर्त भव। कंबाइंड है। इस स्वरूप की स्मृति में रहकर स्व सेवा और सर्व आत्माओं की सेवा साथ साथ करो तो सफलता मूर्त बन जाएंगे। ऐसे कभी नहीं कहो कि सेवा में बहुत बिजी थे इसलिए शिव की स्थिति का चार्ट ढीला हो गया। नहीं तो जाओ सेवा करने और लौटो तो कहो माया आ गई, मूड ऑफ हो गया, डिस्टर्ब हो गए। सेवा में वृद्धि का साधन ही है स्व और सर्व की सेवा कंबाइंड हो। स्लोगन है, हद के इच्छाओं को अविद्या होना ही महान संपत्तिवान बनना है। अब मातेश्वरी के अनमोल महावाक्य, निराकारी दुनिया और साकारी दुनिया का विस्तार स्वयं परमात्मा द्वारा हम जान चुके हैं कि एक है निराकारी दुनिया, दूसरी है साकारी दुनिया। अब निराकारी दुनिया को कहते हैं ब्रह्मांड, अर्थात अखंड ज्योति महत्व मूल वतन, जो हम आत्मा और परमपिता परमात्मा का निवास स्थान है। उस निराकारी दुनिया से ही परमात्मा हम आत्माओं को पाठ बजाने के लिए साकार सृष्टि में भेजते हैं। जैसे ब्रह्मांड का वृक्ष है, वैसे साकार सृष्टि में आत्माओं का शरीर सहित वृक्ष है। जैसे जड़ झाड़ का मिसाल देते हैं, कैसे झाड़ की जड़ें नीचे रहती है। वैसे मनुष्य सृष्टि को भी उल्टा झाड़ कहते हैं, क्योंकि मनुष्य सृष्टि के झाड़ की जड़ें फिर ऊपर निराकारी दुनिया में है। वहाँ भी हर एक धर्म का सेक्शन अलग अलग है। उस दुनिया में कोई सूर्य चांद का प्रकाश नहीं है, बल्कि वो दुनिया तो स्वयं अखंड ज्योति तत्व है, जो बिल्कुल स्थूल तत्वों से अति सूक्ष्म है। जैसे साकार सृष्टि पांच तत्वों की बनी हुई है, आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी। उसमें भी पृथ्वी है स्थूल तत्व, उससे सूक्ष्म है जल, उनसे सूक्ष्म तत्व है अग्नि, उनसे फिर सूक्ष्म है वायु, फिर है आकाश तत्व। अब इन पांचों तत्वों से भी अति सूक्ष्म यह अखंड ज्योति महत्व है, जो इस स्थूल सृष्टि से उस अपार निराकारी दुनिया है, जहाँ फिर हम आत्माएं ज्योति बिंदु रूप में अपने परमपिता परमात्मा के साथ रहती है। तो ब्रह्मांड से अलग है ये साकारी सृष्टि। ओम शांति।